Hello everyone, so finally अभ्यास series start होने जा रही है है ना। तो क्लास नंबर वन रहेगा। I hope आप लोगों का सपोर्ट पूरा मिलेगा और ये टारगेट रहेगा स्टेनो 23 के लिए और एसएससी के और एग्ज़ाम के लिए। अभ्यास series की खासियत यह है कि इसमें आपको वही क्वेश्चंस कराए जाएंगे जिनकी वजह से आपका टाइम ज़्यादा लगता है। सेकंड चीज़, आपका स्कोर जो है थर्टी, थर्टी फाइव, फोर्टी या फोर्टी फाइव तक भी आपका अटका हुआ है, ठीक है। आ, किसी का स्कोर अगर फोर्टी है तो वो बेस्ट स्कोर ना समझें। अगर आप फोर्टी को बेस्ट मान रहे हो तो कोई दूसरा पर्सन फोर्टी फाइव टारगेट करा होगा, और जिसका फोर्टी फाइव है तो वो कोई दूसरा पर्सन फिफ्टी को टारगेट करा होगा। तो fifty out of fifty he target mind में रखना कि एक भी क्वेश्चन मेरा रॉन्ग ना हो। और ये चीज़ तभी पॉसिबल जब आप इस सीरीज़ को कंप्लीट करोगे। इतना श्योरिटी मैं देता हूँ कि इस सीरीज़ को अगर आपने कंप्लीट कर लिया तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो आपका ना बने, ठीक है। और एग्जाम में ऐसा कुछ फील नहीं होगा कि ये क्वेश्चन नए पैटर्न का था, ये क्वेश्चन मुझसे नहीं हुआ, क्योंकि नए पैटर्न के अगर पाँच से सात क्वेश्चन भी फिफ्टी में से पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी है कि आपका टेन क्वेश्चन के आसपास वो थोड़ा बहुत पैटर्न चेंज करते हैं। अगर पाँच से सात क्वेश्चन भी नई पैटर्न के आए तो उसकी वजह से आपका तीन चार क्वेश्चन और रुक जाएंगे, यानी टोटल आपका टेन मार्क्स का लॉस हो जाएगा, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि एक एक नंबर आपका इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम में। तो ये आपका क्लास नंबर वन होगा और जो भी आपको चीज़ें पूछनी होंगी या फिर इस सीरीज़ से रिलेटेड जो भी आपको डाउट होगा तो वो चीज़ आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी Telegram Group Join कर लेना, क्योंकि ये 23 को लेकर पे, Target किया गया है, खास करके स्टेनो 23 को लेकर, और reasoning तो आपका सभी के लिए। इसके अलावा आपका reasoning series के साथ साथ आपका इंग्लिश की भी अभ्यास series स्टार्ट हो रही है, तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बेसिक जिनका ऑलरेडी पूरा हो चुका है, क्योंकि इसमें हम बेसिक चीज़ें से कवर नहीं करेंगे कि बेसिक का मतलब यह है कि जैसे डिक्शनरी है, वाटर इमेज, मिरर इमेज, ये चीज़ें ऐसी हैं जो आप कर लोगे, ठीक है। और ये लगभग लगभग नाइन्टी परसेंट या नाइन्टी फाइव परसेंट लोगों का ऑलरेडी क्लियर है। तो उन क्वेश्चंस को करा के अपना टाइम वेस्ट हम नहीं करेंगे। हम मैं टाइम ज़्यादा नहीं लूँगा, मैं टाइम बिल्कुल कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें करने कर, कराने की पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है। बस सपोर्ट आपका होना चाहिए, इंपॉर्टेंट चीज़ वही है। कोशिश करना कि भाई इंसान को आप मोटिवेट रख सको जितना ज़्यादा हो सके, जितना मोटिवेट रहेगा उतनी चीज़ें वो अच्छा करने की पूरी कोशिश करेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आपका कोशिश स्टार्ट करेंगे अभ्यास series को हम स्टेनो के क्वेश्चन से। स्टेनो के इस बार वाले एग्जाम में जो भी एक थोड़ा बहुत अलग पैटर्न के क्वेश्चन आए हैं तो उन क्वेश्चंस को करेंगे, या उन क्वेश्चंस को पहले करेंगे जिनमें टाइम थोड़ा बहुत आपका ज़्यादा लगा होगा इस बार, ठीक है। क्योंकि जिसका भी स्कोर थर्टी से फोर्टी के बीच में उनके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये सीरीज़ है, और जिनका फोर्टी से फिफ्टी, फोर्टी से फिफ्टी के बीच में तो उनको कम एफर्ट लगाना है, फिर भी यह है कि उनके लिए भी ये सीरीज़ इंपॉर्टेंट है। अगर आप फिफ्टी टारगेट कर रहे हो और चाह रहे हो कि एक भी क्वेश्चन आपका रॉन्ग ना हो तो ये सीरीज़ इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आपका। बाकी I hope आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा पूरा। क्लास नंबर वन है तो सेम चीज़ आपका इंग्लिश के भी सीरीज़ होगा, टाइम काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि एक होता है कि आपका क्वेश्चंस करा देना डायरेक्ट, ठीक है, एक होता है कि क्वेश्चंस को ढूंढना पड़ता है। तो क्वेश्चंस अगर ढूंढना है तो उसके लिए सॉल्व करना पड़ता है। तो पूरे जब मैं पचास या साठ क्वेश्चन सॉल्व करूँगा तब जाके मुझे दस बारह क्वेश्चन ऐसे मिलते हैं जो मुझे कराने होते हैं क्लास में। तो इन थोड़ा बहुत एफर्ट लगता है, टाइम लगता है, तो उस टाइम एफर्ट को थोड़ा बहुत आपको समझना है, ठीक है। चलिए क्लास नंबर वन स्टार्ट करते हैं और कोशिश करूँगा अच्छे तरीके से समझाने की। बाकी जिन्होंने लास्ट टाइम पढ़ा होगा तो क्लियरली उन्हें समझ में आ जाएगा, और बाकी जो नए होंगे, जो फर्स्ट टाइम क्लास को देख रहे होंगे, तो दो तीन क्लास आप करोगे तो आराम से आपको चौथे क्लास से या पाँचवीं क्लास से आपको आराम से समझ में आ जाने आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आपका क्लास वन। चलिए पहला है क्वेश्चन नंबर सेकंड, थोड़ा बहुत अलग था, बहुत लोगों को टाइम भी लगा होगा इस क्वेश्चन में, जिन्होंने अच्छी प्रैक्टिस करी होगी तो उनका तो हो गया होगा, लेकिन काफ़ी लोगों को टाइम भी लगा होगा। क्वेश्चन अच्छा है आपका fifteen comma one comma seven comma आपका थर्टी टू, ऐसे आपका सेकंड दिया हुआ है twenty two seven forty seven, third ये रहा, और फोर्थ आपको बताना सेम, यानी बाकी तीन में, शुरू के तीन में जो लॉजिक काम कर रहा होगा वही आपका फोर्थ वाले में काम करना चाहिए। बट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लॉजिक क्या काम कर रहा है। तो वीडियो जब आप करोगे तो कोशिश करना वीडियो को पॉज करके पहले खुद से क्वेश्चन सॉल्व करने की, क्योंकि रिकॉर्डेड ये क्लास रहेगा तो यहाँ पे डायरेक्ट मैं करा दूंगा, लेकिन मेरे कराने से पहले एक बार खुद से ट्राई करना तो चीज़ें थोड़ा बहुत और ज़्यादा आपके लिए ठीक रहेगा। तो देखिए फिफ्टीन वन सेवन से थर्टी टू लाना है। अगर यहाँ पे थर्टी टू लिखा हुआ है, एक चीज़ आप देखोगे इन्होंने बस कंफ्यूज करने के लिए कि कैसे आप चीज़ों को देख सकते हो कि इन्होंने लिखा है फिफ्टीन कॉमा वन कॉमा सेवन, तो आप वन कॉमा सेवन का मतलब आप एक को अलग पढ़ोगे, सात को अलग पढ़ोगे, लेकिन क्वेश्चंस के हिसाब से अगर आप लॉजिकल चीज़ें देखोगे तो ये पंद्रह है और ये आपका सत्रह है, यानी इनका ये कहना है कि आप फिफ्टीन प्लस इन दोनों को वन कॉमा सेवन ना पढ़ के आप सेवनटीन पढ़ो, दोनों को साथ लेना, और इन दोनों को जब ऐड करोगे तब आपका लास्ट वाला नंबर मिलेगा थर्टी टू, ठीक है। तो सेम चीज़ आप देखोगे यहाँ पे सेकंड में भी होगा, बीस ये रहा और प्लस टू कॉमा सेवन को हमें ट्वेंटी सेवन ही लेना है, तो जब आप दोनों को ऐड करोगे तो फोर्टी सेवन लास्ट आएगा। तो लॉजिक चीज़ें हैं, क्लियर आ जाएगा आपका सेकंड। तो ये कॉमा की वजह से काफ़ी लोग तो कंफ्यूज हो गए होंगे कि टू अलग है और सेवन अलग, तो उन्होंने अलग अलग चीज़ें सब ट्राई करा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे थर्टीन ये रहा और three seven three comma seven को हमें थर्टी सेवन ही लेना है, तो आप फिफ्टी आ जाएगा। सेम चीज़ आपका आप आते हैं आंसर पे, तो आपका सेवन लिखा हुआ है, कॉमा फोर लिखा हुआ है, डैश और कॉमा आपका फोर्टी एट, यानी टोटल हमें सेवन में सेवन में जोड़ना है, कितना नंबर जोड़ें कि हमारा टोटल फोर्टी एट आ जाए। तो एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे वन रखेंगे, जब वन रखेंगे तो ये नंबर कितना हो जाएगा हमारा फोर्टी वन, तो सेवन और प्लस हम इसे क्या पढ़ेंगे फोर्टी वन पढ़ेंगे तो हमारा फोर्टी एट राइट हो जाएगा, ठीक है। तो यानी वो नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा वन हो जाएगा। बस कॉमा इसलिए लगाया ताकि आप ज़्यादा सोचो, और काफ़ी लोगों ने इस पर टाइम भी लगाया होगा, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था। बाकी क्वेश्चन मैंने जो भी क्वेश्चंस आपके ये पीडीएफ में दे दूंगा, ठीक है, आ, हिंदी इंग्लिश दोनों में Telegram Group पे, और ये आरबी वाले ऐप पे मिल भी जाएगा उनके Telegram Group में, तो डाउनलोड भी होगा काफ़ी लोग जिनके पास नहीं है तो वहाँ पे भी दे दूंगा, ठीक है। Telegram Group को ज्वाइन कर लेना, इंपॉर्टेंट चीज़ है वो। सेकंड क्वेश्चंस, हमें क्वेश्चन वही करना है जिनमें हमारा टाइम लगेगा, जो हमारा ईजिली हो जाएंगे तो वो क्वेश्चंस कराने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो टाइम वेस्ट है, ऑलरेडी आपको आता होगा तो वो चीज़ें कराने से कोई फ़ायदा नहीं। एक चैप्टर जो मेरे को अलग कराना है वो हमारा है स्टेटमेंट कंक्लूजन, क्योंकि काफ़ी लोग आ, सर्कल वाले से भी चीज़ें करते होंगे, ठीक है, काफ़ी लोग सर्कल से करते होंगे, काफ़ी का, आ, लोग हंड्रेड फिफ्टी के रूल से करते होंगे, और काफ़ी का एक और तरीका रहता है उससे। तो दोनों ही तरीके से मैं एक बार करा दूंगा। तो ये टॉपिक तो मुझे कराना है क्योंकि इससे पॉसिबिलिटी से भी क्वेश्चन आया है। पॉसिबिलिटी से अगर इसका क्वेश्चन आता है तो वो एक बढ़िया लेवल का क्वेश्चन होता है, चांसेस बहुत आ, कम होते हैं कि आपका राइट जाए अगर ठीक से पढ़ा है आपने तो, ठीक है। चलिए सेकंड आपका मिसिंग नंबर, बहुत लोग अटक जाते हैं मिसिंग नंबर में, तो मिसिंग नंबर करते हैं। फाइव सेवन से हमारा हंड्रेड लाना है, एट नाइन से वन एटी वन और इलेवन टेन से हमारा कितना मार्क्स क्या चीज़ आएगा, ठीक है। तो क्या लॉजिक इसमें काम कर रहा होगा वो चीज़ हमें देखना है। और ऐसे नहीं कि बढ़िया क्वेश्चन है, एक बार खुद से ट्राई करना, ठीक है, वीडियो पॉज करके, और कि आपका आंसर आता नहीं आता। देखो अगर हम दोनों नंबर का स्क्वायर ऐड करें, अब दोनों नंबर का स्क्वायर ऐड करो कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव और प्लस आपका फोर्टी नाइन, सेवेंटी फोर, ठीक है। दोनों नंबर का स्क्वायर ऐड किया सेवेंटी फोर। हमें कितने की कमी और है, सौ चाहिए हमें, तो कितने की कमी और कितने नंबर कितना और चाहिए, ट्वेंटी सिक्स चाहिए। अब हमें फाइव और सेवन से ट्वेंटी सिक्स अगर लाना होगा तो हम एक काम कर सकते हैं, फाइव और सेवन को जब ऐड करोगे कितना आएगा बारह, उसमें एक और अपनी तरफ से ऐड करोगे तो कितना आएगा तेरह, उस तेरह का डबल करोगे तो कितना आएगा हमारा छब्बीस। देखो ज़रूरी नहीं कि लॉजिक यही काम करे, लॉजिक हो सकता है और भी काम कर रहा हो, किसी का और लॉजिक काम कर रहा है तो बताना आप कमेंट सेक्शन में कि इसका लॉजिक ये भी काम कर रहा है, तो अच्छी बात है ना, क्वेश्चन आपका और ईजी हो जाएगा। बट ये चीज़ आप देखना सेकंड में भी काम करेगा, एट और नाइन यानी एट का स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर ऐड करोगे आप सिक्सटी फोर प्लस आपका एटी वन कितना आएगा, पाँच और आठ छः चौदह यानी वन फोर्टी फाइव। कितने की कमी है, तो वन एटी वन में से वन फोर्टी फाइव यानी छः थर्टी सिक्स की कमी है। तो आप देखोगे एट प्लस नाइन को ऐड करना कितना आएगा आपका सत्रह, प्लस वन अपनी तरफ से ऐड करना कितना आएगा एटीन, और उसका डबल हमें ऐड करना है तो कितना आएगा छत्तीस, यानी फिर इन दोनों को आप ऐड करोगे तो टोटल कितना आ जाएगा वन एटी वन, ठीक है। लॉजिक थर्ड में भी ये चीज़ काम करना है, तो इन दोनों का स्क्वायर ऐड करना है, ग्यारह का स्क्वायर हो जाएगा वन ट्वेंटी वन, टेन का स्क्वायर आएगा हंड्रेड यानी आपका टू ट्वेंटी वन। उसके बाद इन दोनों को जोड़ना है यानी ग्यारह और प्लस दस कितना हो जाएगा इक्कीस, एक अपनी तरफ से जोड़ना है उसमें यानी कितना आएगा बाईस, और उसका डबल करना है यानी कितना आएगा फोर्टी फोर, तो फोर्टी फोर इसमें ऐड करो कितना आएगा दो छः और two sixty, forty four का ऐड करना ना फोर्टी, तो two sixty five, two sixty five यानी ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा। ये बढ़िया क्वेश्चन था और लॉजिक भी बढ़िया लग रहा था, है ना। इतना डीप में चीज़ें सोचना मतलब तो टाइम भी इसके लिए चाहिए होता है। तो यही है कि आपका प्रैक्टिस के ऊपर है, आप प्रैक्टिस किस हिसाब से करते हो। इलेवेंथ आप कर लोगे बहुत ईजी है, ट्वेल्व आप कर लोगे, ठीक है, ब्लड रिलेशन का थर्टीन, थर्टीन देखो। बाकी हिंदी इंग्लिश थोड़ा बहुत यहाँ पे हो रहा होगा क्योंकि बाईलैंग्वेज चीज़ें मिल नहीं रही है और इतना टाइम नहीं रहता कि हम चीज़ों को थोड़ा टाइप करें वो। तो हिंदी वाले जो भी हैं भाई इतनी तो थोड़े बहुत आ, हिंदी आनी चाहिए कि आप चीज़ों को देख सको। बाकी मैं क्वेश्चंस को हिंदी में ही सॉल्व कराऊंगा और ऐसे जो लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस हैं उसको मैं हिंदी में ही बोलूँगा, ठीक है। तो आप चीज़ें समझ जाओगे आराम से। वन मॉर्निंग, एक सुबह जो है धावनी और प्रीत जो है वो एक पार्क में बैठे हुए थे एक दूसरे की तरफ मुंह करके। प्रीत का जो छाया था, प्रीत की जो परछाई थी वो धावनी के बाईं साइड पड़ रही थी, ठीक है। तो हमें बताना है कि धावनी जो है किस दिशा की ओर मुंह करके बैठी हुई थी। तो ये किसकी बात कर रहा है, मॉर्निंग की बात कर रहा है। तो मॉर्निंग में आपका सन इधर होगा और परछाई हमेशा कहाँ बनती है, पीछे साइड बनती है, ठीक है। तो अगर ये दोनों ऐसे बैठे हुए हैं, इधर सूरज है तो परछाई इस साइड बनेगी, यानी इस साइड बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में, यहाँ इनका शैडो बनेगा दोनों का, इसका शैडो बनेगा। अब आप देखो कि लेफ़्ट राइट, अगर कोई ऊपर से नीचे की तरफ फेस है उसका, तो उसका राइट हैंड इधर होगा इस वाले पर्सन का, और लेफ़्ट हैंड इधर होगा। और ये लोग जो नीचे वाला पर्सन है इसका फेस नॉर्थ की तरफ है, तो उसका उत्तर दिशा की अगर देख रहा है तो आप फेस देखो ना, ये जो एरो बना है इसका फेस है, तो इसका राइट हैंड इधर जाएगा, लेफ्ट आएगा। शैडो, शैडो, अब आपको क्वेश्चन में देखना है कि शैडो किसकी लेफ्ट राइट पड़ रहा है। तो शैडो पड़ रहा है प्रीति की जो शैडो है वो धावनी के बाईं साइड पड़ रही है, यानी धावनी की लेफ्ट साइड पड़ रही है। और शैडो किस में लेफ्ट पड़ रहा है, नीचे वाले के पर्सन के। इसका मतलब ये जो नीचे वाला पर्सन है वो कौन हो जाएगा, धानवी हो जाएगी, और ऊपर वाली कौन हो जाएगी, प्रीत हो जाएगी। इन्होंने बोला कि धानवी किस दिशा की ओर देख रही है, तो ऊपर की ओर देख रही है, यानी ऊपर कौन सी डायरेक्शन है आपका, नॉर्थ वाला डायरेक्शन है, ठीक है। तो शैडो वाले क्वेश्चन में ये करना है कि अगर सूरज मॉर्निंग के टाइम पे है तो शैडो तो आपका बैक साइड पड़ता है, इधर साइड, इसका फेस देखो ये एरो बना है यानी फेस है। आप फेस आप खुद को बैठा के देखो ना, नीचे की तरफ फिर बैठोगे तो आपका राइट हैंड इधर हो जाएगा, लेफ्ट इधर, और नीचे से ऊपर की ओर बैठोगे तो आपका राइट इधर, शैडो दोनों के इधर साइड बनना है। तो हमें देखना है कि शैडो धावनी के लेफ्ट बोला है, तो धावनी का लेफ्ट यानी लेफ्ट में शैडो किसके बन रहा है, नीचे वाले पर्सन के, यानी ये धावनी होगी और ऊपर वाली प्रीत होगी। और इन्होंने बोला कि धावनी किस कहाँ किस दिशा की ओर देख रही है, तो ऊपर की ओर देख रही है यानी आपका नॉर्थ डायरेक्शन की ओर। तो ये शैडो वाला क्वेश्चन है, हर शिफ्ट में आया हुआ था, तो ठीक है, तो करना ज़रूरी भी था। फोर्टीन क्वेश्चन तो आ, कर लोगे, ट्वेल्व का डबल, ट्वेल्व इनका हाफ करना है और उसका स्क्वायर, इसका हाफ करना है स्क्वायर, तो ये तो इजी था, जो इजी थे वो मैंने करा नहीं रहा हूँ, ये भी आप कर लोगे ईजिली, ठीक है। और इसके बाद आपका एटीन क्वेश्चन है एक जो आपको कराना है, तो सीरीज़ मिसिंग नंबर तो मेरे को सभी क्वेश्चन कराना है क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। देखिए sixty one, seventy three, ninety nine, one eighty four, यहाँ लिख देता हूँ, sixty one, seventy three, ninety nine, One forty one, two zero one और डैश आपका क्या आएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, डिफरेंस करना पड़ता है। डिफरेंस आपको करना पड़ेगा। डिफरेंस जब आप करोगे तो एक बार डिफरेंस से चीज़ें पता चल जाती हैं। तीन में से एक गया दो, एक बारह का डिफरेंस है, छः और नौ में सात गया दो, छब्बीस का डिफरेंस है। इधर आपका नाइन्टी नाइन करेंगे, ग्यारह में से नौ गया दो और यहाँ पे आपका फोर्टी टू का डिफरेंस हो जाएगा, ठीक है। और इधर करोगे एक में से एक गया जीरो और दस में छः गया चार, यानी साठ का डिफरेंस है। देखो बारह दूनी चौबीस, दो छब्बीस, यहाँ से भी क्लियर नहीं है, एक और बार डिफरेंस करके देखो। बारह से छब्बीस, छब्बीस से आपका कितना आएगा बयालीस। तो डिफरेंस में चीज़ें एक बार और करो, बारह से छब्बीस यानी छः में से दो गया चार, चौदह का डिफरेंस है। बारह में से छः गया छः और तीन में से दो गया सोलह का डिफरेंस है, और दस में से दो गया आठ, अट्ठारह का डिफरेंस है। चौदह और दो सोलह, सोलह दो अठारह, अगला डिफरेंस बीस का होगा, यानी यहाँ पे कितना होगा एटी होगा, ठीक है। एटी जब इसमें ऐड करोगे तो कितना आएगा हमारा टू एटी वन, ठीक है। यानी दो बार डिफरेंस करके आपका आंसर आ जाएगा। तो टू एटी वन आपका बी ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे, है ना, क्लियरली। एक बार खुद से सॉल्व करना इन क्वेश्चंस को पहले। बाकी ट्वेंटी क्वेश्चंस हमारा आया हुआ है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखना है, ट्वेंटी वन भी करते हैं और ट्वेंटी टू आप कर लोगे। If the sum of number, एक ऐसा नंबर, एक संख्या जो है, यदि उस संख्या का, उस संख्या में उस संख्या का वर्ग और उस संख्या का घन अगर हम जोड़ें तो वो संख्या हमारा पाँच सौ चौरासी हो जाती है। तो हमें वो संख्या बतानी है। हमने माना है वो नंबर हमारा एन है, उसमें उन नम, उस नंबर का स्क्वायर और उस नंबर का क्यूब को जोड़कर हमारा कितना आ रहा है फाइव एटी फोर। तो वो नंबर कौन सा है, तो फाइव एटी फोर के आसपास किसका क्यूब आ रहा होगा, फाइव एटी फोर के आसपास क्यूब आ रहा होगा आपका आठ का। जब आठ का क्यूब करोगे तो कितना आएगा आपका पाँच सौ बारह। यानी अगर हम उस नंबर को आठ माने और उसका स्क्वायर यानी सिक्सटी फोर और उसका क्यूब यानी पाँच सौ बारह, तो क्या हमारा फाइव एटी फोर आ रहा है, तो बिल्कुल आपका आ जाएगा। इसका मतलब वो नंबर कितना हो जाएगा आपका आठ हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन थोड़ा बहुत ठीक लगा, और क्योंकि इसमें एलिमिनेट करना था हमें तो एक बार देख लेते हैं ना। तो पांच गर्ल्स हैं, पांचों गर्ल्स का नाम यहाँ पे लिख देता हूँ, ए बी सी डी और ई। पांच गर्ल्स हैं, वो क्या करते हैं, पांच शहर में वो क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं। पांच सिटी, पांच शहर में ट्रैवल करते हैं। हिंदी में वाले थोड़ा प्रॉब्लम होगी, बट धीरे धीरे आप मैनेज कर लोगे, क्योंकि इंग्लिश वाले भी हिंदी कर लेते हैं, तो आपको भी थोड़ा बहुत ट्राई करना पड़ेगा कि इंग्लिश में चीज़ें थोड़ा करना, इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा, ठीक है। तो पांच शहरों में वो जाती हैं, ट्रैवल करती हैं, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और जयपुर। अब इन्होंने बोला कि जो ई है वो ट्रैवल नहीं करती है कोलकाता, मुंबई और चेन्नई, तो ई ट्रैवल नहीं करती है कहाँ पे, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई यहाँ पे ट्रैवल नहीं करती, इन तीन शहरों में ई ट्रैवल नहीं करती है। उसके बाद डी ट्रैवल नहीं करती है मुंबई, चेन्नई और दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और दिल्ली ये भी ट्रैवल नहीं करता कौन, डी। उसके बाद ए जयपुर, ए का फिक्स है कि वो कहाँ पे ट्रैवल करता है, जयपुर ट्रैवल करती है, सॉरी सब गर्ल्स हैं। सी ट्रैवल नहीं करती है मुंबई, सी जो है वो मुंबई ट्रैवल नहीं करती है। और हमें बताना है कि आ, सी जो है किस सिटी में ट्रैवल करती है। तो अब यहाँ से एलिमिनेट करना हो, देखो ई जो है वो मुंबई, कोलकाता और चेन्नई तो ट्रैवल नहीं करेगा और जयपुर वो करेगा नहीं, तो हमारे पास ऑप्शन बच गया क्या, दिल्ली। इसका मतलब कंफर्म है कि ई हमारा कहाँ ट्रैवल करेगा, दिल्ली ट्रैवल करेगा, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे डी की बात करें, डी मुंबई ट्रैवल नहीं करेगा, चेन्नई नहीं करेगा, दिल्ली नहीं करेगा और जयपुर भी नहीं कर सकता है। तो हमारे पास ऑप्शन बचा क्या, कोलकाता, तो ये कोलकाता ट्रैवल करेगा। अब सी की बात करें कि सी जो है मुंबई ट्रैवल नहीं करेगा, ना जयपुर कर सकता, ना कोलकाता, ना दिल्ली, तो कहाँ पे सी ट्रैवल करेगा। सी के पास ऑप्शन आ गया कि सी ट्रैवल करेगा कहाँ, चेन्नई। बचा क्या, मुंबई, तो मुंबई कौन ट्रैवल करेगा, बी ट्रैवल करेगा। तो सबका सिटी आ गया, ए जयपुर ट्रैवल करेगा, बी मुंबई, सी चेन्नई, डी जो है कोलकाता और ई जो है दिल्ली। तो इन्होंने किसका बोला था, सी का बोला था। तो सी कहाँ ट्रैवल कर रहा है, कर रही है, तो सी चेन्नई ट्रैवल करेगी, यानी हमारा फर्स्ट वाला राइट हो जाएगा। बढ़िया था, थोड़ा एलिमिनेट करना था क्वेश्चंस, तो एलिमिनेट कर, करोगे तो चीज़ें क्लियर हो जाएगा। ट्वेंटी टू कर लिया होगा, ट्वेंटी तो हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव डायरेक्शन, डायरेक्ट सीधे चीज़ें हैं तो इतना कुछ नहीं, आराम से डायरेक्शन आप कर लोगे। किसी भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो चीज़ें आप पूछ लेना। स्टेनो का पहले सेट करा रहा हूँ क्योंकि मेन टारगेट हमारा वही है, तो जो क्वेश्चन में डाउट होगा तो वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना इस क्वेश्चन। बाकी यहाँ पे वीडियो पॉज करके इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व भी कर सकते हो वीडियो को रोक के, ठीक है। ट्वेंटी फोर थोड़ा मैथ्स का क्वेश्चन है तो थोड़ा बहुत हम कर लेते हैं। ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव, पाँच सौ पाँच हज़ार एक सौ दस रुपये को हमें बांटना है किन लोगों में, राजेश, विवेक और कृपाल में। इस तरीके से बांटना है कि राजेश को जो है वो दोगुना अमाउंट मिले किससे, विवेक से, और कृपाल को जो है वो डबल अमाउंट मिले किससे, राजेश से। तो कितनी मनी जो है कृपाल के पास, तो कृपाल को इन पाँच हज़ार एक सौ दस रुपये में से कितने रुपए मिलेंगे। तो हम एक काम कर लेते हैं, हम विवेक को क्या कर लेते हैं, विवेक को अगर हमने एक्स रुपीज़ दिया है, ठीक है, विवेक को एक काम करते हैं, विवेक को एक्स रुपीज़ दे देते हैं। तो इसके बाद क्या हुआ, राजेश को विवेक से डबल मिलेंगे तो राजेश को कितने मिल जाएंगे, टू एक्स। और जो हमारा कृपाल है उसको राजेश से डबल मिलेंगे तो कृपाल को राजेश से डबल कितने हो जाएंगे, फोर एक्स। तीनों का अमाउंट का टोटल कितना दिया है, यानी एक्स प्लस टू एक्स और प्लस फोर एक्स, तीनों का अमाउंट का टोटल दिया है पाँच हज़ार एक सौ दस रुपये। तो चार दो छः एक सेवन एक्स, यानी seven x equal to five one one zero. तो एक्स की वैल्यू फाइंड करो, सेवन से काटेंगे तो सेवन सेवन या फोर्टी नाइन टू, यानी सात सौ तीस रुपये। अब हमें किसे निकालना है, कृपाल। तो कृपाल को कितने मिले, फोर एक्स, यानी फोर इंटू एक्स की वैल्यू रख दें यहाँ पे सात चार सात सौ तीस, कितना आएगा, ज़ीरो चार तिया बारह, सात चार सत्ता अट्ठाईस और एक उनतीस, यानी दो हज़ार नौ सौ बीस रुपये मिले हैं किसको, कृपाल को। दो हज़ार नौ सौ बीस यानी फर्स्ट वाला। तो बाकी को भी आप निकाल दोगे, विवेक को बोलेगा तो विवेक को तो सात सौ तीस रुपये और राजेश को बोलेगा तो इसका डबल यानी दो तिया छः, दो सौ चौदह सौ साठ रुपये। तो यहाँ पे राइट हो जाएगा। ये थोड़ा मैथ्स का था और थोड़ा ईजी था, इतना टफ भी नहीं था। सीरीज़ को आपको पूरा करना है, सीरीज़ वाले क्वेश्चन को ट्राई करना है खुद से करने की। ये वो क्वेश्चन है जिन्हें आपको पहले खुद ट्राई करना है, उसके बाद कोशिश करना सॉल्व करने की, ठीक है। उसके बाद आंसर आप देखना, नहीं होता है तो। अगला देखो यहाँ पे सीरीज़ गैप करो, यहाँ पे सीरीज़ लिखा हुआ है fifty five, sixty eight, eighty one, ninety four dash और वन ट्वेंटी। कितना आएगा, आठ में से पाँच गया एक, एक, ग्यारह का गैप है, आठ में से पाँच गया तीन, तेरह का गैप है, ग्यारह में से आठ गया तीन, सिंपल है, तेरह का गैप है, तेरह का गैप तो ईजी हो गया है ना। थर्टीन थर्टीन का गैप है तो आप थर्टीन ऐड करोगे तो नौ तीन सात यानी वन ज़ीरो सेवन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखें यहाँ पे जो कराने लायक हो। ट्वेंटी सिक्स आप कर लोगे odd even, twenty seven left right में आप बैठा दोगे तो एक दो क्वेश्चन ये तो इजी है, थोड़ा बढ़िया क्वेश्चन मिलेगा तो वो मैं करा दूंगा। लेफ्ट राइट ईजिली है, कोई ये वो नहीं है क्योंकि एक ही डायरेक्शन में बैठाना है सबको नॉर्थ में, तो एक काम करते हैं बैठा देते, छः दोस्त है तो छः को बैठा लेते हैं एक बार, है ना। हो सकता है थोड़ा बहुत टाइम लगा हो यहाँ पे, आप थोड़ा बहुत अप्रोच देखो कि चीज़ें कैसे चल रही है। एक दो तीन चार पाँच छः लोग हैं, छः लोग हैं, छः के छः लोग जो हैं एक सीधी लाइन में बैठे हुए हैं और सब उत्तर दिशा की ओर देख रहे हैं। के बैठा हुआ है एम और एन के बीच में, तो के ऐसे बैठ सकता है, के देखो के एम और एन के, एक कंडीशन ये हो सकती है, दूसरी कंडीशन एम और एन के बीच में के बैठा हुआ है, दूसरी कंडीशन यहाँ लिख देता हूँ मैं कि एम और एन के बीच में के बैठा हुआ है, दूसरी कंडीशन ये हो सकती है। इसके बाद उन्होंने बोला है कि जो पी है वो थर्ड बैठा हुआ है बाएं में, किसके, के के, तो के के थर्ड बाएं में पी बैठा हुआ है। तो पहले वाली कंडीशन के हिसाब से एक, एक दो और यहाँ पे क्या हुआ है, पी बैठा हुआ है। इसके हिसाब से के के थर्ड बाएं में, तो इस एक दो तीन यहाँ पे बैठा हुआ है। दोनों कंडीशन मैच करना, कोई एक कंडीशन आपका गलत होगा, ठीक है। इसके बाद बोला है कि जो एम है वो एकदम राइट में बैठा हुआ है किसके, एल के। एम जो है वो एकदम राइट में बैठा हुआ है एल के, इसके हिसाब से है एम जो है एकदम राइट में बैठा हुआ है एल के, यानी ये कंडीशन हमारी गलत हो गई, तो ये कंडीशन अभी हमारी मैच हो रही है, ठीक है। उसके बाद बोला है कि which two person are sitting at the corners, तो हमारे पास एक दो तीन चार पाँच और एक और पोजीशन रह गया, वहाँ पे हमें एक और बैठाना है, तो पांच लोग तो ऑलरेडी बैठ रखे हैं, तो ओ को एक काम कर सकते हैं, ओ को यहाँ बैठा लिया, ओ का एक ही पोर्शन बता तो ओ को इधर बैठा देंगे, और इधर हाँ ओ दिया हुआ है ना, ओ बोला है कि third to the right of M, third to the right of M, एक दो तीन, तो ये ओ यहीं बैठेगा। इधर ओ आएगा नहीं क्योंकि ओ का कंडीशन बोला है कि ओ जो है third to the right of M, condition match कर लेना। सब के जो है वो एम और एन के बीच में बैठा हुआ है, बिल्कुल ठीक है, के एम एन, तो यहाँ पे आ जाएगा P L M K N O. K जो है एम और एन के बीच में बैठा हुआ है, बिल्कुल ठीक है। ओ जो है तीसरे दाएं में बैठा हुआ है एम के, तो ओ एम के राइट साइड तीसरे राइट में बैठा हुआ है, बिल्कुल ठीक है। पी जो है वो थर्ड लेफ्ट में बैठा है के के, तो पी जो है बाएं बैठा हुआ थर्ड नंबर पे के के, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद एम जो है वो इमीडिएट राइट में है किसके, एल के, तो एम बिल्कुल दाएँ बैठा हुआ है एल के, ये भी ठीक है। तो कॉर्नर पे दो लोग बैठे हुए हैं, एक पी बैठा हुआ है और दूसरा हमारा ओ बैठा हुआ है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, स्टेटमेंट कंक्लूजन मुझे कराना है पूरा, और पॉसिबिलिटी वाले क्वेश्चन भी आए हुए थे, तो इसके हल्के मत लेना क्योंकि इस वाले टॉपिक से आपके चार, तीन या चार क्वेश्चन आपके मिनिमम तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। तो ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट कंक्लूजन। अब स्टेटमेंट कंक्लूजन दो टाइप से कराना है, एक तो आपका हंड्रेड फिफ्टी रूल हो गया और दूसरा आपका सर्कल वाला स्मॉल वाली कंडीशन वाली, ठीक है। तो ये टॉपिक तो मैं खुद कराऊंगा अलग से टॉपिक। ट्वेंटी नाइन, थर्टी, थर्टी वाला एक बार ट्राई कर लो क्योंकि इस आपका सीरीज़ और मिसिंग नंबर ये तो सभी करने हैं, इनमें ज़्यादा टाइम लगता है। तो डिफरेंस निकालना स्टार्ट कर दो, यहाँ पे डिफरेंस निकालो और डिफरेंस निकाल के अगर चीज़ें हो रहा है, पैंसठ कितने का डिफरेंस आया, सात में से पाँच गया दो, बारह का, इधर आप देखोगे ग्यारह का, इधर आएगा दस का, तो ईजी है, नौ का, आठ का, इसका मतलब यहाँ तेरह का डिफरेंस है, तो तेरह का आएगा यानी फिफ्टी टू, तो ईजी था इतना कुछ। ब्लड रिलेशन हो गया होगा क्योंकि एक लाइन में क्वेश्चन है तो ब्लड रिलेशन हो जाता है, उसमें कुछ नहीं है। थर्टी टू लगाने वाला है, ये तो आपका इजी है। थर्टी थ्री पी लैंग्वेज वाला हो गया, कोई अलग मिलेगा तो चीज़ें वो बता दूंगा। थर्टी थ्री भी आप एक बार देख लो, बी का कोड डायरेक्ट टू लिखा हुआ है, ए का कोड वन लिखा है, लेकिन वाई का कोड इन्होंने सात, वाई का कोड वैसे क्या होता है ट्वेंटी फाइव, बस इन्होंने दोनों को जोड़ दिया यानी सात, यानी डबल डिजिट को हमें ऐड करना है, तो इस टाइप से आपको ये बनाना है। थर्टी फोर, थर्टी फोर वाला सर्कुलर टेबल में बैठाना है और थर्टी फोर तो हो जाना चाहिए, इतना कुछ है नहीं, थर्टी फोर वाला इजी है, तो जो आप कर लोगे तो वो चीज़ एक बार ट्राई कर लेना। थर्टी फोर, थर्टी फाइव भी इजी है, थर्टी सिक्स भी आपका इजी है, थर्टी सेवन हो जाएगा, Thirty eight, thirty nine, forty, forty वाला एक बार देख लेते हैं, ठीक है। इनइक्वालिटी बहुत ईजी होता है। इनइक्वालिटी मतलब ये है कि अगर साइन आपका जैसे ए ग्रेटर देन बी, तो इसका मतलब ओपन साइड है, मतलब आप यहाँ से यहाँ एंटर कर सकते हो क्योंकि आपके लिए डोर ओपन है। तो एक डोर टाइप आप समझोगे यहाँ पे डोर, बस वहीं मैंने ए और बी करा है, वही मैंने ए लेस देन किया तो लेस देन का मतलब ये आपका डोर बंद हो गया। तो जहाँ पे बंद हो गया वहाँ पे वो चीज़ आगे नहीं जाएगा, और जहाँ ओपन होगा वहाँ वो आगे जा सकता है, भाई इतना। और इक्वल का मतलब जहाँ साइन होगा उसका मतलब रास्ता है, यानी ए इक्वल बी लिखा है मतलब रास्ता है, तो ए बी तक जा सकता है। तो दूसरे तक पहुँचाने के लिए हमारा डोर ओपन होना चाहिए, और दूसरे तक अगर पहुँचना नहीं पहुँचेगा तो वहाँ पर डोर क्लोज होगा, तो जहाँ पर डोर होगा वहीं पर उसका रिलेशन बंद हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ देखना है। और जहाँ पे दो डोर है तो वहाँ पे दोनों में से कहीं भी हो जा सकता है। अगर यहाँ पहुँच गया इसका मतलब यहाँ पहुँच गया। देखो जैसे ई कॉमन है तो ई यानी दो दरवाजे हैं, तो दो दरवाजे और सेम है, आप यहाँ पहुँचो यहाँ पहुँचो एक ही बात है, तो ये चीज़ है। यानी उसमें आपके पास दो ऑप्शन है। जैसे इन्होंने बोला कौन सा वाला करेक्ट नहीं है, तो इसको जब आप पढ़ो सही से लिखोगे तो ये लिखा हुआ है आर ग्रेटर देन जी, ये ऐसे भी लिखा है, यानी आर को हमें जी तक पहुँचाना है क्योंकि इसका मतलब ओपन है, डोर ओपन है। आर को जी तक पहुँचाना है तो आर रहा ये, तो आर इस साइड को चलेगा तो डोर ओपन है तो आर जाएगा डी तक, फिर डोर ओपन है फिर जाएगा ई तक, फिर इक्वल मतलब रास्ता है फिर जाएगा जी तक, यानी टोटल मिला के आर जी तक हमारा पहुंच जाएगा। तो ये स्टेटमेंट तो हमारा हो जाएगा सही पहला वाला। आर को क्यू तक पहुंचाना है, आर जाएगा पहले, देखो डोर ओपन है डी, फिर डोर ओपन है फिर ई, ई हमें क्यू तक जाना है, तो यानी इस ई तक पहुंच गए मतलब यहाँ तक पहुंच गए, दोनों सेम है। अब यहाँ से आगे दिख जाना है हमें, दर, रास्ता बना हुआ है तो वाई, वाई के आगे दरवाज़ा ओपन है के, और के के आगे दर, दरवाज़ा ओपन है क्यू, तो टोटल मिला के आर क्यू तक हमारा पहुंच ही जाएगा। अब हमारा क्यू को जी तक पहुंचाना है, तो देखो क्यू के आगे ही डोर बंद हो गया, तो इस साइड तो जा ही नहीं सकता, इसका मतलब ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। तो यही है, जहाँ पे डोर ओपन बंद वहाँ पे वो चीज़ आगे जा ही नहीं पाएगा, यहाँ पे बंद हो गया तो बंद, तो ये वाला राइट हो जाएगा, जो गलत, जो गलत है हमारा ये है। आर को वाई तक पहुँचाना, आराम से आर वाई तक पहुँच जाएगा, यानी आर को अगर हम ई तक पहुँच, आर को वाई तक, आर जाएगा इस साइड, डी डोर खुला है, डी से ई, ई तक पहुंचा यानी इस ई तक पहुंच गया, ई के आगे रास्ता बना हुआ है और यहाँ से वाई तक पहुंच गया, तो ये भी ठीक है, ये भी ठीक है और ये भी, तो हमारा रॉन्ग निकालना था जो हमारा ये हो जाएगा। सेम टाइप का सेम पैटर्न के क्वेश्चन सभी शिफ्ट में है, तो इस शिफ्ट में ये क्वेश्चन थोड़ा समझ में आएगा, दूसरे वाले में थोड़ा और क्लियर, थर्ड वाले में, फोर्थ वाले में जाके इनइक्वालिटी क्लियर हो जाएगा। तो वही है, पहली Class में तो पॉसिबल नहीं है कि चीज़ें हंड्रेड परसेंट क्लियर है समझ में आ जाए, थोड़ा टाइम लगे। इलेंथ वाला ईजिली हो जाएगा, ट्वेल्थ वाले में कुछ हुआ अलग नहीं है, बस उसी को थर्ड फोर्टी थ्री मिसिंग नंबर, ये इसके हमें हर एक टाइप के क्वेश्चंस करने हैं। मिसिंग नंबर हो गया, सीरीज़ हो गया, और आपका ये जो आपका एनालॉजी वाले होते हैं जैसे बारह पाँच है, ठीक है, ये तीन टाइप के क्वेश्चंस तो हर एक भी मिस नहीं करना।
फोर्टी थ्री में क्या बोला है, eighteen twenty one twelve seven five eleven और वन सेवेंटी फाइव। तो इलेवन इसका मतलब यह है कि एटीन सेवन से हमें वन सेवेंटी फाइव लाना है, एटीन और सेवन से। तो एक काम कर सकते हैं हम, वन सेवेंटी नाइन किस टाइप से आ सकता है, तो एटीन का स्क्वायर करके देखो तीन सौ चौबीस और सेवन का फोर्टी, और एक काम करो नहीं तो आठ, एटीन और सेवनटीन को, एटीन और सेवन को जोड़ो, एटीन प्लस सेवन को जोड़ेंगे तो कितना आएगा हमारा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव की कितने से मल्टीप्लाई करी इन्होंने, सेवन से। सेम चीज़ इसमें भी जोड़ो, पाँच और एक छः और दो और एक तीन छत्तीस, ट्वेंटी फाइव की यहाँ पे सेवन से, ठीक है, इससे भी हमारा पॉसिबल नहीं है यहाँ पे थोड़ा बहुत। तो सेम चीज़ अगर देखोगे यहाँ पे ट्वेंटी फाइव यानी हमें सेवन चाहिए, इसका मतलब ये है कि या तो आप एक काम करो कि जो सेकंड नंबर है उसका मल्टीप्लाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, यानी एटीन की फोर्टीन से डायरेक्ट और ट्वेंटी वन की तीस से डायरेक्ट, है ना, या तो इससे करो या चीज़ें एक काम करो यहाँ पे एटीन और सेवन को पहले ऐड करेंगे, एटीन प्लस सेवन हमारा आएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई करना है सेकंड नंबर से, सेवन आएगा तो कितना आएगा वन सेवेंटी फाइव। सेम चीज़ यहाँ पे भी आप करोगे तो ट्वेंटी वन और प्लस फिफ्टीन करेंगे तो कितना आएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स की मल्टीप्लाई करेंगे इस वाले नंबर से, सेकंड नंबर से, तो पंद्रह छक्के नब्बे, नौ पैंतालीस और नौ चौवन, तो कितना आएगा हमारा पाँच सौ चालीस। तो लॉजिक क्लियर है, इन दोनों को जोड़कर इस सेकंड नंबर से मल्टीप्लाई करना है, तो बारह और ग्यारह को जोड़ेंगे तो हमारा कितना आएगा ट्वेंटी थ्री, और मल्टीप्लाई करना है सेकंड नंबर से, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह तीन बाईस और तीन कितना हो गया बाईस और तीन पच्चीस, यानी टू फाइव थ्री हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर आराम से आपका कॉमन चीज़ ढूंढना था तो हो जाएगा। फोर्टी फाइव थोड़ा एक देख लेते हैं क्योंकि हमें मिसिंग नंबर और सीरीज़ को कंप्लीट करना है एक भी क्वेश्चन, तो तीनों ही क्वेश्चन करने वाले हैं, फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स और फोर्टी सेवन क्वेश्चन। दो सीरीज़, जब भी सीरीज़ बड़ी होगी तो क्लियर है वहाँ पे दो सीरीज़ चल रही होती है। तो पहले हम ऑड वाले को देख लेते हैं, तो एक से नंबर हुआ चार, चार से नौ, नौ से डैश और फिर पच्चीस, यानी यहाँ पे देख रहे हो एक का स्क्वायर लिखा है, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, तो यहाँ पे फोर का स्क्वायर आएगा, फोर का स्क्वायर यहाँ पे क्या आएगा हमारा सिक्सटीन। तो दूसरी सीरीज़ हमें देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगला वाला फोर्टी सिक्स में क्या चीज़ें हो रही है, एट सेवन से हमें टू ट्वेंटी फोर लाना है, इलेवन थर्टीन से five seven two, twelve fifteen से हमारा क्या आएगा, तो एक काम स्क्वायर करेंगे तो आठ का स्क्वायर, आठ का क्यूब, आठ और सात कितने हो गया हमारे पंद्रह, ठीक है, तो पंद्रह का स्क्वायर अगर आप करोगे तो पंद्रह, दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस में कितने की कमी आ रही, एक की, तो तेरह और चौबीस, ठीक है चार। एक काम कर सकते हो, आठ और सात को जब जोड़ेंगे तो एट प्लस सेवन कितना आ जाएगा हमें फिफ्टीन, फिफ्टीन का स्क्वायर कितना हो गया two twenty five, minus one किया है टू ट्वेंटी फोर। ये माइनस वन कौन सा वाला है, ये इंपॉर्टेंट है, ये माइनस वन है इन दोनों का जो गैप है, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पे भी करो, ग्यारह और तेरह को जोड़ेंगे, ग्यारह और तेरह को कितना आएगा चौबीस, चौबीस का स्क्वायर करना पड़ेगा तो फाइव सेवेंटी सिक्स और माइनस का फोर किया हुआ है, तो ये माइनस फोर कौन सा है, इन इन दोनों का गैप का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर, इन दोनों का गैप कितना है दो, यानी इसका स्क्वायर फोर, ठीक है, यानी उन दोनों का जो गैप है उसका स्क्वायर को बाद में माइनस करें तो सेम चीज़ यहाँ पे भी होगा। बारह और पंद्रह कितना होगा सत्ताईस, सत्ताईस का स्क्वायर कितना होगा seven twenty nine, seven twenty nine इन दोनों का गैप कितना है पंद्रह माइनस बारह यानी तीन, उसका स्क्वायर हमें माइनस करना है नौ, तो नाइन माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा हमारा सेवन ट्वेंटी। पहले इन दोनों को ऐड, इन दोनों के स्क्वायर को हमारा, इन दोनों को ऐड किया है यानी बारह और पंद्रह को यानी सत्ताईस, फिर उसका स्क्वायर किया है सात सौ उनतीस। अब माइनस क्या करना है, जो इन दोनों का गैप है उसका स्क्वायर यानी तीन का स्क्वायर यानी नौ, यहाँ पे हमें इन दोनों का गैप यानी दो, दो का स्क्वायर यानी चार, यहाँ पे एक, एक का स्क्वायर यानी एक। इस टाइप से बढ़िया क्वेश्चन था, थोड़ा बहुत ठीक था। अब हमारा आता है कैलेंडर का क्वेश्चन, कैलेंडर वाला एक बार देख लेते हैं। कैलेंडर वाले में दो इस कंडीशन, ये तो इजी क्वेश्चन है, इन्होंने बोला है सोलह जनवरी दो हज़ार पंद्रह को फ्राइडे है, तो हमारा सोलह जनवरी और 2010 का दिन निकालना है। सेम कंडीशन वही है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि ऑड डेज़ कैसे निकालते हैं। जब मंथ और डे इक्वल होते हैं तो ईयर का ऑड डेज़ कैसे निकालते हैं। जैसे मेरे को निकालना है 2001 से 2010 तक का ऑड डे, तो इन दोनों का डिफरेंस नाइन और इन दोनों के बीच में जितना ऑड डेज़ है कितना आ जाएगा, चार से डिवाइड करो यानी दो ही ऑड डेज़ आएंगे। कौन कौन से, एक हमारा चार आएगा और दूसरा हमारा आठ आएगा, तो यानी टोटल हमारा ऑड डेज़ कितना होंगे ग्यारह। उसे सात से डिवाइड करते हुए चलेंगे जब तक वो वैल्यू सात से कम नहीं आएंगे। टोटल ऑड डेज़ कितना आ जाएंगे चार। सेम चीज़ यहाँ पे भी है, हमारा दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार दस का निकालना है, ठीक है, क्लियर लिख देता हूँ। तो जब भी यहाँ पे चीज़ें सोलह जनवरी इन्होंने बोला दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह को इन्होंने बोला फ्राइडे है, तो सोलह जनवरी दो हज़ार दस को इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम ईयर में पीछे को जा रहे हैं तो ऑड डेज़ हमारा माइनस में आएगा। तो पहली बात ये दोनों तो इक्वल हैं डे और ईयर, इन दोनों का गैप करना है, दोनों का गैप कितना हो गया पाँच, फिर इसको चार से डिवाइड करेंगे तो ऑड डेज़ इनके अंदर कितना आ जाएगा हमारा एक ही आएगा। कौन सा, दो हज़ार आठ वाला, दो हज़ार आठ वाला हमारा ऑड डेज़ इनके अंदर एक ही आएगा।
2010 से हमारा 15, दो ऑड डेज हैं, एक हमारा 8 वाला आ जाएगा, सॉरी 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 12 वाला, एक क्लियर है यहाँ पे, वन सेकेंड, 2012 एक ही ऑड डेज है, यानी इसको ही डिवाइड करना है, एक आएगा। कौन सा वाला, 2012, 2010 से कर रहे हैं ना, 2012, तो हमारे पास टोटल ऑड डेज कितने होंगे, 6, लेकिन ये 6 किस में आएंगे, माइनस के आएंगे। ध्यान से देखना, बहुत ईजी क्वेश्चन है कैलेंडर का। जब हमारा डे और मंथ इक्वल होंगे तो हमारे ईयर का गैप करना है, और ईयर का गैप हमारा आया 5, उसमें हमें ये लीप ईयर को जोड़ना है, तो इनके बीच में एक ही लीप ईयर आ रहा था, कौन, 2012, तो टोटल मिला के 6, 6 हमारा माइनस का आएगा ऑड डेज, क्योंकि हम ईयर में पीछे को जा रहे हैं 2015 से 2010। या तो आप माइनस को 6 करो, या फिर दूसरा कंडीशन होता है प्लस का 1 करो, क्योंकि 7 में से आपको चीज़ें माइनस प्लस करना होता है। या तो आप माइनस का 6 करो या प्लस का 1 करो, तो आप फ्राइडे में प्लस का 1 करोगे तो क्या आ जाएगा हमारा, सैटरडे आ जाएगा। ठीक है, बहुत सिंपल है। एक क्वेश्चन और मैं बता देता हूँ क्या चीज़ है। जैसे मैंने बोला 12 फरवरी 2010 को संडे है, तो 12 फरवरी 2015 को कौन सा डे होगा। अब यहाँ पे ईयर को ईयर में हम आगे को जा रहे हैं तो ऑड डेज हमारा प्लस में आएगा, तो ये दोनों तो कॉमन है, इन दोनों का गैप कितना है 5 साल, प्लस इन दोनों के बीच में लीप ईयर कितना है 1 आया, तो टोटल ऑड डेज हमारा कितना आएगा 6 आ जाएगा। या किसका 6 आएगा, प्लस का 6, या तो प्लस का 6 करो या फिर माइनस का 1 करो, साथ में से हमारा माइनस का 1 भी कर सकते हैं। तो सैटरडे से एक माइनस वन करेंगे तो क्या आएगा, फ्राइडे, क्योंकि इजी होता है हमारा पीछे को जाना, ये छोटे नंबर से माइनस वन करना इजी होगा ना कि प्लस छः। तो प्लस छः करो या माइनस वन करो, ये चीज़ हमें करना है 7 से माइनस और प्लस करके। ठीक है, तो हमारा राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, फ्राइडे। ठीक है, तो जब भी सेम मंथ और सेम डे होंगे तो हमारा ईयर का गैप करेंगे, तो खाली ईयर का निकालना है तो वो चीज़ क्लियर है। तो 47 क्वेश्चन होंगे, 48 कुछ अलग नहीं था, आ, आराम से डायरेक्शंस आप कर लेते, नॉर्मली था डायरेक्शन, और 49 नहीं था कुछ, और हमारा 50 वाला। तो कोशिश करिए उन्हीं क्वेश्चंस को करने की जिनमें आपका टाइम जाता है। ठीक है, तो हमने उन्हीं क्वेश्चंस को टारगेट किया जिनमें थोड़ा बहुत हमारा टाइम लगने के चांसेस थे। तो ये तो क्लास नंबर 1 था, थोड़ा बहुत क्वेश्चन इजी लगे होंगे, बट फर्स्ट क्लास में ही थोड़ा लेवल टफ रखना वो चीज़ पॉसिबल नहीं था, क्योंकि काफ़ी लोग नहीं होंगे, थोड़ा समझने में चीज़ें टाइम लगता है। तो फर्स्ट क्लास है, धीरे धीरे चार या पाँच पाँच क्लास आप देखोगे तो चीज़ें क्लियर समझ में आ जाएगा, क्या लेवल धीरे धीरे लेवल बढ़ता हुआ चलेगा। तो टारगेट यही रहेगा कि एग्ज़ाम में ऐसा कोई क्वेश्चन आए जिसकी वजह से आपका कोई भी एक क्वेश्चन मिस हो जाए, मतलब ऐसा कोई क्वेश्चन आए, एक तो आपका वो क्वेश्चन टाइम भी ले लेता है, सेकंड उस क्वेश्चन के सही होने के चांसेस भी कम होते हैं। तो वहाँ पे कोई क्वेश्चन आपको ऐसा ना लगे जो फर्स्ट टाइम आपने पढ़ा हुआ लग रहा हो। ठीक है, तो हर एक टाइप के न्यू पैटर्न के क्वेश्चन भी कवर होते चलेंगे, साथ में लेवल भी थोड़ा बहुत धीरे धीरे बढ़ता चलेगा। तो आपका इस सीरीज़ को, अभ्यास series को ख़त्म आपने कर लिया तो इनफ है, इससे ज़्यादा आपका क्वेश्चंस कोई भी बाहर से नहीं आएगा और आराम से ईजिली आप टाइम के अंदर कर लोगे, टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छे से कर लोगे। चीज़ें वही है कि धीरे धीरे चीज़ें और भी बताता हुआ चलूँगा अप्रोच कि इस क्वेश्चन को कम टाइम में कैसे कर सकते हैं और आ, सही तरीका इसका क्या है। तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जिनमें तरीका आपका हो सकता है थोड़ा अलग हो, जिसकी वजह से आपका टाइम उसमें ज़्यादा लगता है। तो और कुछ ऐसे तरीके होंगे जिसकी वजह से उसमें टाइम कम भी लग, आ, कम लग सकता है। तो ये सब चीज़ें आपका कवर हो जाएंगे सीरीज़ में। तो अभ्यास series बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक पर्सन के लिए, चाहे आपका reasoning 45 ही क्यों ना हो, क्योंकि आपको लेवल नहीं पता कि अगले एग्जाम में क्या लेवल आपका reasoning का रह सकता है, हो सकता है लेवल वो बढ़ा दे। तो हर एक कंडीशन के लिए तैयार रहना, ख़राब कंडीशंस के लिए तैयार रहना, ठीक है। देखिए क्वेश्चंस का पैटर्न ईजी आएगा तो हर कोई का हर कोई कर लेगा, लेकिन अगर पैटर्न थोड़ा बहुत ऊपर हुआ तो वहाँ पर उसी पर्सन को सही स्कोर होगा जिसने ऑलरेडी उस पैटर्न पर क्वेश्चंस किए होंगे। तो पैटर्न टफ आए उसके लिए रेडी रहना, और ईजी या मॉडरेट आएगा तो हर किसी का स्कोर इक्वल रहेगा। मिलते हैं अभ्यास series का सेकंड पार्ट में। बाकी जो डाउट होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और Telegram Group Join कर लेना क्योंकि इंपॉर्टेंट है स्टेनो 23 एग्जाम के लिए।